हलो आज से का नमस्ते अब्रिवान उमीद करता हूं सब लोठी ठाक होंगे आज के लिए मैं आपके लिए गूड नियूस लेकर आया हूं जो लोग केंडा का विस्टर वीजा आप उसको कैसे कनवर्ट कर सकते हैं वाक पर्मेंट में अगर आप मेरे चैनल पने हो तो सबसे मेरे चैनल को लाइक करें और जो सब्सक्राइब करें बटन होता इसको भी प्रेस करें ताकि जब मेरी नवी वीडियो है उसका जो आपको नोटिफिक्शन मिल जाए जो कैनडा के इमिग्रेशन मिस्नेस्टर है मारको मेंट सीनों ने ट्विटर करकर पच्चे गस्त को ये अनाउस कर दिया है कि जो लोग विस्टर वीजे पर कैनडा में आए हुए हैं वो अपने विस्टर वीजे को वर्क परमट में कनवर्ट कर सकते हैं आपको पता है COVID-19 के वज़ज़ से पूरे ही वर्ल्ड में जॉब्स की काफी दिक्कत आई हुई है शॉर्टर जाई हुई है जिसकी वज़ज़ से एम्पलॉईर मिलनी रहे हैं तो इसी वज़ज़ से उन्होंने ऐसा ये कनून पास किया है कि कोई भी अगर विस्टर वीज़ज़ पर जो वहां पर अवेलबल है अगर वो उसको स्किल कैटाकरी में जो वहां के एम्पलॉईर को चाहिए होता है अगर उसको वो फिल करता है तो अपने विस्टर वीजे को अपने उसको वर्क पर्पमन में कनवर्ट कर सकता है और अब यह रूल दो तरह की लोगों के लिए बहुत सारा बेनफिट है जो लोग अलड़ी ही विस्टर वीजे पर कैनड़ा में माजूद है और जो लोग विस्टर वीजे पर कैनड़ा में जाना चाते हैं क्योंकि काफी लोगों के पहले जो मन में ऐसे डाउट थे और कोशन भी मिरे पूछते थे कि सर जो विस्टर वीजे को कैसे कनवर्ट कर सकते हैं चील के सांट उसके सांट रियर सकते हैं तो चलिए आपको ले चलता हूं कंप्रीटर स्क्रीन पर और समें, आप देखेंगे जो इसके बारे में फिरीन पर देच सकते हैं जो विचिक अरे जांघे नेocy हो हो घ्राता है भीजाना को घ्राइई work permit without having to leave Canada कि आप जो new policy regarding आप जो विस्टर विजा तो आप उसको work permit में convert सकते हो without Canada leave करने के बिना so new release है यह हुई है 25 अगस्त को change intent to benefit the employee who are still facing difficulty finding workers यह उन लोगों के लिए है जो इस according visitor who are currently in Canada and have a valid job offer will be able to apply for any specific work permit if approved receive the work permit without having to leave the country thanks for the new public policy announces today to Honorable Marco Il Mancidino Minister of Immigration refuses and citizenship this temporary policy change effect immediately यह जो इनकी जो policy है यह already ही शुरू हो चुकी है during the pandemic temporary residents who will remain in Canada were encouraged to maintain a valid legal status with a air travel limited around the world some visitor to Canada have been unable to leave while some foreigner workers had to change their status to visitor because their work permit were expiry and they don't have a job offer to be able for apply a new work permit some some employee in Canada have also faced ongoing labor skills अगर मैं इसको पूरी तरह पढ़कर बताऊंगा तो काफी difficulty होगी लेकिन जो आप इसको on the page पर पढ़ सकते हो ठीक है काफी जो वहां पर जो वक्त इस COVID-19 की वज़ा से problem हुई थी काफी लोगों के job भी चूटके थे और काफी लोगों के job वहां पर expire भी होगे थे यह उनके लिए benefit होगा तो इसको जो apply करने के लिए जो eligible होना चाहिए वो जो main point है वो आपको बताता हूं have valid status in Canada as a visitor on the day they apply तो उनको apply करने के लिए valid visitor का status होना चाहिए apply करने के लिए have been in Canada on August 20, 2020 and reminded in Canada जो वहां पर 24 अगस्त 2020 से पहले वहां पर गे हुए हैं वो अपने visitor visitor को वहां पर convert कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे बड़ी जो requirement है उनके पास Canada का job offer होना चाहिए and जो last है submit an application employee specific work permit that is supporters the labour market and payday ली में आई तो उनके पास ली में भी होना चाहिए ली में expect offer for employment no later than March 31st 2001 So जैसे कि मैंने आपको पूरी information है with proof already आपको मैंने describe की है आपको पता कि कैसे जब भी मैं जो information देता हूं with proof देता हूं और आपके लिए जो अगर आपको इसके बारे में और भी इसके बारे में related पढ़ना चाहते हो तो आप Canada की जो CIC website है उस पर जाकर इसके बारे में पूरी information और भी information ले सकते हो जो लोग 25 अगस 2020 में पहले गे हुए उल्ड़ी उन लोगों के लिए ये वो लोग apply कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात है इस वीजे के बारे में अगर वो 30 मार्च 2021 में पहले वहाँ पर गे हैं वो उसको अपने विस्टर वीजे को convert कर सकते हैं और उनको जो Canada का exit करना नहीं पड़ेगा वो वहाँ पर present time में ही अपने वर्ट जो विस्टर वीजे को convert कर सकते हैं अगर आप भी विस्टर वीजे के बारे में more information चाहते हैं तो आप हमको call कर सकते हैं अगर आप tourist visa apply करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमको contact कर सकते हैं अभी तो COVID-19 वज़ा के सभी जो विस्टर वीजा है वो तो भी बंद है लेकिन जब भी आप open होगे तो very soon हम आपको लि लगी होगी सो मिलते हैं guys next video में until then take care bye bye